तो इस्टुडेंट मैं वरु सिंग क्लास सेवेंथ के साइंस का चैप्टर फोर हीट का लेक्चर लेने जा रहा हूं यह हीट का पहला लेक्चर होगा तब तक आप इस विडियो पर बने रहें तो हीट हम लोग जानते हैं वाट इस हीट हीट जब भी हम किसी चीज को छूते हैं तो या तो ठंड महसूस होता है या किसी चीज को जब छूते हैं या तो गर्म महसूस होता है तो दो चीज का हमारे पास होता है एक ठंधापन का और एक गर्मी का तो हीट एक क्या है कि कभी जैसे कि मालेजे कि आप आइस को छूते हैं तो कैसा महसूस होता है जब आप आइस को छूएंगे तो ठंधा महसूस होगा लेकिन वही जब आप बॉइलिंग वाटर को छूएंगे तो उसमें काईसा महसूस होगा तो ठंधापन और गर्ब ये दो तरह की महसूस हमारे फिंग इन दिस चाप्टर यह लेक्चर वन है चाप्टर फोर का तो हम लोग पढ़ें के पहले वाट इस हीट हीट क्या है बच्छों हीट इस हीट हीट क्या है हीट एक उर्जा का रूप है इस फॉर्जा का ही एक रूप है तो यह उर्जा का रूप है लेकिन इस फॉर्जा का रूप को हम लोग देख सकते हैं ही गोप देखे हैं में सकते हैं हम लोग इसे महसूस कर सकते हैं इसे थी यह फॉख अफ एंशी विट डिश कैनाट भी सिंब इस एनर्जी इस फॉख अप खिल गस्थ यहां और be seen with our seen with our eyes यह हमारी आखों से नहीं देखा जा सकता है और यह heat क्या करता है किसी बस्तू को hotter बना देता है गर्म बना देता है heat makes object hotter heat makes object hotter object hotter heat जो है वो अबजेक को क्या बना देता है गर्म बना देता है तो heat cannot heat एक उर्जा का रूप है उर्जा इननों energy energy क्या दिवाद में सेट करना है heat एक रूप है energy का heat is a form of energy that cannot be seen with our sense organ eye heat cannot make substance hotter heat we can feel heat by how low heat coffee कर सकते है कैसे जैसे कि माल लिए temperature effect से we can feel heat by temperature effect we can feel heat heat by temperature effect temperature effect हम लोग heat को कैसे महसूस कर सकते है we can feel heat by temperature effect it produces don't temperature effect it produces हम लोग थामोमेटर में देखे ले कि क्या कैसे प्रोडूश करता है it produces so this is the first lecture of heat and chapter is your floor और इसमें हम बता रहे हीट के बारे में and it makes object hotter हम लोग heat को महसूस करते है we can feel heat by temperature effect जो तेम्प्रेचर वोग अपनी सरावंडिंग में देता है by temperature effect what it produces temperature effect जो यह produce करता है जैसे कि माल रिये कि कभी जब किसी object को हम heat देते हैं when heat is given to the object when heat is given to the object heat is given to the object when heat is given to the object heat is given to the object when heat is taken out when heat is released when heat is released by object heat is released by object it becomes cold it becomes cold यह खन्डा हो जाता है देखिए यहां पर heat के वारे में हम लोग पढ़ रहा है heat उर्जा का रूप होता है heat जो होता है जब किसी object को हम heat देते हैं तो उसकी temperature उसका temperature बढ़ जाता है it becomes hotter hotter होने का आर्थ क्या होता है hotter होने का आर्थ होता है temperature एफेक्ट प्रोड्यूस करता है जब किसी object को heat करते हैं तो वह hotter हो जाता है hotter होने का आर्थ उसका temperature इंक्रीज कर जाता है temperature क्या होगा increase कर जाएगा temperature increases और इसमें क्या है release heat object it means it temperature इसका क्या हो जाएगा decrease temperature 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 decreases temperature इसमें क्या होगा घटने रहता है तो when heat is given to the object it becomes hotter और hot होने के बाद उसका temperature बढ़ जाता है और जब heat is released from the object it becomes cold और इसका अर्थ है कि उसका temperature जो है वो कम हो जाता है heat release होगा temperature कम होगा of heat अगा temperature तो उसका temperaturedoes बढ़ जाएगा तो हम लोग इस चीज को देखेंगे ङह कि बेजरी हमें वोल एकर मेर्या इभड बढ़ एकर गटthenा what happens if you put अ Water in your refrigerator वे आप 日 रहतें में तो उसमें क्या होता है, तो यहां पर देखेंगे, जब हम किसी चीज को बाइल करते हैं, यहां पर एक फ्लेम है, और उस फ्लेम से वाटर को हम लोग क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, हीट इस इसने क्या वरा है, हीट एनर्जी इस इनर्जी इस गीव हैं, हीट एनर्जी इस गीव हैं, हीट एनर्जी दिया ज़रा है, तो यह वाटर क्या करता है, वाटर स्टार्ट बॉल, वाटर स्टार्ट बॉल, यह वाटर बॉल करता है, वाटर बॉल्स, अब इस वाटर में इस वाटर को हम रेफ्रीजरेटर में रख देते हैं इन रेफ्रीजरेटर में रख देते हैं और इसको हम फ्रीज करते हैं वाटर को जब फ्रीज करते हैं तो यह क्या होता है कि देखिए वाटर जब वाई होता है तो वो हीट एनर्जी को लेता है अपने म हीट लेगा उतना ही उसका टमप्रेचर बढ़ता चलागा जब हम वाटर को बोल करते हैं तो वह हीट एनरजी को लेगा और जितना हीट एनरजी लेगा उतना ही उसका टेमप्रेचर बढ़ेगा during the case of during boiling, during boiling, it takes heat from the surrounding, heat from the surrounding and its temperature, its temperature rises. when heat is given out, when heat is taken out, heat is taken out, when heat is taken out, the state changes to ice, when heat is taken out, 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 the water will increase the temperature. so during boiling, it takes heat from surrounding, during boiling, it takes heat from the surrounding, the surrounding heat is taken out, and it gives heat to the surrounding and so it becomes ice, which means that it is so cold, it is in the ice, and you know the ice, it is in the ice, and you know the ice, it is in the ice, it is in the ice, when heat is taken out, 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 can, everytime, we talk about ourselves and then we talk about the ice हम समझेगी कि ऑइस है और इसमें क्या है एकस्परिमेंट कर रए यहाँ पर फॉर्मिन वेंनेойд सबस्काने हैं यह ए क्रिमेर गां यह रता राटलंगे एक पूर्गजिस को है C गब हो गांपने ही लैप मुषनी को हीराए लब अर किया हैं जासे, क्या डिय। जाते हैं राइट आर्म को उडाल दिया, suppose this is your right arm, right arm, ये cold water में डाले हुए, बहुत cold water है, एक वीकर है जिसमें हम moderately hot water लिए, ये है moderately hot water, मतला cold water से थोड़ा गार, moderately hot water, hot water, तो अगर हम right arm को इसमें डालते है, इस right arm is pushed, right arm is pushed, अजर हम आपने राइच हैं को इसमें डाल रहे हैं, this is your right hand, left arm from boiling water, ये मंग ये left arm from boiling water, तो भौई वार्ट लेफ्ट आउने रहे वाजिमाटर से इसमें बॉद्वाटर पर नियुक्ट अग जाएगा वो क्या महसूस करेगा इसमें जो है स्पेक्ट में ये कम गरम है तो हमें ठंधा मौसूस होता है जैसे गरम पानी में से हाथ निकाल के कुछ वैसे पानी पानी में हाथ डाले जो थोड़ा गरम है तो इसमें डालेंगे तो ती सीधे निकाल करके इस मोड़र की उतंता पंभा वोड़ा गया है तो इसमें ठंदापन मौसूस हो रहा है कुल मौसूस कर रहे हैं लेकिन वही बात अगर हम लोग करने जाए अगर हम लोग करने जाए कि यहां पर राइट अर्म को डालते हैं राइट राइट आप प्रॉम आई गोल वाटर आईस कोल्ड वाटर और वाटर से अगर हम आपने राइट अंव को डालें तो राइट आम को डालते समय वैं गी नहींर दूना करें यह अपका क्या होगा राइ्क तो यह का होगा इसमे मुझें Pastor leading दिस जो फील्स हरते ह magari यह माज़िव करें देखेंट बसны उससे को में तीन ऐबसे होगा तो तो इस चीज को थंड़ा महसूस करता है और वही राइप उसको गर्म महसूस करता है कहा हमारा सेंस ओर ने इस चीज और हम यहीं कर पा रहा है तो उसके मैंजरिंग पैवाना की कैसे हम लोग मेजर करेंगे एपना कोल्ड के लिए तो यह प्रिवाना का अविश्कार की तो जैसे की सेंस ओर जो है एक हाथ में टाल रहा है तो लगा रहा है कि खंडा है दूसरे हां जाल रहा है तो इस फिलिग आफ सेंस ओर गन इस बेरी उसरें करने के लिए टेम्परेशर मेजर है टेम्परेशर विए टेम्परेशर के बात करेंगे temperature temperature reliable measure of a reliable measure measure a reliable measure of hotness or coldness of hotness hotness or coldness measure of hotness or coldness of object of object means which is hot and cold is temperature temperature reliable measure of hotness or coldness of an object is called temperature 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 is measured temperature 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 is measured by is measured measured by instrument by instrument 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 measured by instrument called temperature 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 is measured by instrument called thermometer temperature temperature तेम्परेचर पर कहते हैं तो यह बहुत गर्म हो जाता है तो कहते हैं यह ज़ने को ज सकते हैं जब किसी वर्तल को जलते में गयार्म होता है, तो वे तो तीक वह थंड़ा महसोस होता है तो हम क्या कहेंगे? कि इसका temperature बहुत कम है, तो temperature का गर्म और ठंड हाज से कि फिर एक बार ध्यान से दुनिएगा, कि हम लोग temperature को गर्म है, temperature बहुत जादा, बहुत कम, आज बहुत गर्मी है, means क्या है? तो अगर हम इस बात की ब्याख्या करें इस विपेस्ट पहता है इस विपेस्ट विपेस्ट रुटिस्ट इस इस वांग भाता इस वांग उपेंस और गास वाली जूटिस वांग शुटिसट जास वांग मिन gas it becomes hot यह क्या हो जाता है it becomes hot burning gas पर रत्मे को क्या हो जाता है हो जाता है तो what can we say we can say that it is temperature is high it becomes hot hot means hot car यही हो गया hot means its temperature is high its temperature temperature is highly अगर किसी चीज को हम कहते हैं कि वह हो गया है इसका अर्थ है उसका 35ant4 यह पीपली वे फ्युक्त्र हश्वीप्रिचरय यहा है इसक्राइव झेख सैन्टीन खांस ह blossom विजम merge पेमाद देख गणब कार। इन रेफ्रीजरेटर जैरेटर रेफ्रीजरेटर इन पिकम्स कूल इस ट्रमटा गदेखा आप है वाट ठंडा होने क्या दिखाता है That means its temperature is low That means उसका अर्थ क्या हो गया Its temperature is low उसका अर्थ है कि उसका temperature low हो गया मतलब कि If we place utensils on a burning stove अगर हम utensils को उसके burning stove पर रखते हैं तो धीरे धीरे उसका temperature बढ़ता है मतलब कि hot होने का अर्थ है उसका temperature बढ़ा और दूसरा चीज है कि अगर हुई टंडा होने कि अगरें को रखते हैं तो उसका अर्थ होगा है मतलब उसका अर्थ है कि उसका temperature कम हो गया मेजर है temperature The hot object You should know The hot object का अर्थ हो गया कि मतलब hot हुआ मतलब इसका temperature high हुआ cold हुआ this is a temperature you know about not harder object has higher temperature where as cooler object found lower temperature hotter object Carl T. he the exact high temperature but not hot object you should note this hot object has on object object higher temperature higher टेम्प्रेचर एंपरेचर होड अब्जेक्टाज हाइस टम्प्रेचर होता है इसके बाद क्या होता है और कुल ऑब्जेक्ट हाँ Cool object Cold object Object Have Lower temperature Lower temperature हम इस तत्थ तक पहुंचे कि Hot object की तो है Temperature higher होगी और Cool object की जो Temperature होगी वो कम होगी Temperature तो यह सिर्थ चीज आपको Notice करना है Hot object के पास आपके कैसे Temperature होगे Hot object means High temperature Cold object means Lower temperature तो यह temperature का Definition create करता है Temperature क्या है Temperature of an object Is the degree of hotness and coldness इसका अर्थ है कितना मतलब की temperature का अर्थ होगया Temperature of an object Is the degree of hotness कितना है कितना कम है कितना ज्यादा है Temperature of the object Temperature You should notice Temperature का definition Yes दिखे का definition Definition Of Temperature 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 का definition क्या होगा Temperature क्या है Temperature of an object यह Temperature Temperature Of An Object Is the degree of Is The Degree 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 Of Hotness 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 And And Coldness Degree Degree Of Hotness And Coldness And Coldness Means कोई चीज कितना होट है कितना कोल है ठीक ना इसको कहते है Temperature Temperature Of an object Tells What does Temperature Of The Temperature Of Temperature Of An Object Is the Degree Of Hotness And Coldness This Is Our Definition To Temperature To A ब हम देखेंगे कि Cold Object का अर्थ क्या हुआ Cold Object Had Low Temperature Hot Object High Temperature High Temperature Of An Object क्या बताता है High Temperature Of An Object Tells That It Is A Very Hot Object High Temperature Means Hot Object Low Temperature Means Cold Cool High Temperature Hot And Low Temperature Cool Object High Temperature का बता है कि बहुत ज़्यादा Temperature ही होने से Object Hot हो गया है Cool यह बता Temperature Of Water ते जैसे कि Thermometer से Temperature करते है Temperature को Temperature Of Water की बात करे ज़र मेजर किया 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 है Temperature Temperature Of You should notice Boiling Water Boiling Boiling Water Temperature Of Boiling Water Is What Temperature Of Boiling Water Is 100 Degree Centigrade 100 Degree Centigrade Notice This Degree Celsius You Here Used 100 Degree Celsius 100 Degree Celsius It Is Very High It Is Very High इससे आगे पढ़ जाएगा तो और ज्यादे हाई इससे और आगे पढ़ेगा तो और ज्यादे हाई हो गया तो टेंप्रेशों Water Is High It Is It Is Hot Hot हो गया तो Temperature of Melting Ice अगर बात करेंगे Temperature of Melting Ice की तो अगर Temperature Temperature of Melting Ice Melting Ice Temperature of Melting Ice Is Zero Zero Degree Centigrade तो यह Mark Level Zero 100 Degree Marking Level Water Zero Degree Temperature Is Low Cool It Is Low Temperature Low Temperature Low Temperature And It Is Cool And Thund It Is Very Cold It Is Very Cold Temperature Is 100 Degree Celsius And Mending Ice Temperature Is Zero Degree So Water Is Is Zero Degree Centigrade So This Is The Temperature And Cold Thermometer Temperature Measure Thermometer Temperature That Laboretre Thermometer Thermo Meter Thermometer Thermometer And Clean Thermometer Temperature Is Measured Measured By को आप एक हो गया क्लीनिकल क्लीनीकल एक हो गया क्लीनिकल थार्मो मीटरे थार्मो मीटर से टो टाइप ऑफ इस त्रूमेंट bunlar दो तरह के अब जहाए एक हो говоря ल्यापोरिकल थार्मोमिटर मेथे अब हम चलेंगे लेखर थार्मोमीटर और सख्रांफ करेंगि पर नार्यदिशन इसमें क्या होगा Right gradation gradation marked marked on the tube gradation marked in the tube of commonly used of commonly commonly used thermometer used thermo meter gradation mask on the tube of commonly used thermometer that is commonly used thermometer commonly used laboratory thermometer commonly used laboratory thermo meter is gradation marking here is minus 10 degree centigrade to यह प्लास मतलब 110 degree positive reader minus 10 से 110 तक के temperature को आप मेजर कर सकते हैं by using laboratory thermometer laboratory thermometer का प्रयोग करके temperature कहां से कहां यूज कर सकते हैं minus 10 to 110 degree centigrade मत्नाब कैं मेजर laboratory thermometer कैं मेजर that is gradation marked on the tube of commonly used laboratory thermometer कितना होता है minus 10 से XO10 that is we can measure temperature within the range lowest range 10 degree centigrade and highest range 110 degree centigrade and highest range 110 degree centigrade that is हमलोग that is we can measure we can measure measure the lowest temperature the lowest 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 temperature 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 is thermometer के साहता से temp temperature is minus 10 degree centigrade lowest temperature हम को बख इलाविटी थाप मेटर से कितना मेजर कर सकते हैं minus 10 highest temperature highest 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 temperature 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 we can measure by this thermometer we can measure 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 by this thermometer by this thermometer by this thermo देखे वाच्यो हम लोग जी लेवरिट्री थार्मोमीटर की बात कर रहे हैं वो लेवरिट्री थार्मोमीटर में जो marking scheme है वो minus 10 से 110 के बीच होती है और इस से हम लोग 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 लोइस टेप्टरेचर माइनस चेहिए प्राप्त कर सकते हैं माइनस टेन तखेंक प्रीट कर सकते हैं बियौंड उसके नहीं जा सकते हैं और इस लेवरीटरी थर्मोमीटर से हम हाइस तेप्रेचर जो रिकॉर्ड कर सकते हैं वह प्रस फोन हंज़ड़ 10 दिग्र तक 10 डिवी साथ तक रेकॉर्ड कर सकते हैं तो यह मारा लएट्री थार्मो मीटर था रहे चितना हो गया मिकल से इसका गार पूस्टे तो कितना लिखे का इसका रेज ओजाएगा रेंड आप बूचे कि रेंज ओफ लेंड आप लेट्री थार्मो मीटर तो how can you write its range is minus 10 degree centigrade celsius to 110 degree celsius this is the range of what you use laboratory thermometers यही laboratory thermometers का एक range है तो अब हम लोग laboratory thermometers में पढ़े कि इसका range जो होता है minus 10 से आपका plus 110 होता है जिसमें lowest temperature minus 10 degree centigrade होता है or highest temperature 110 degree centigrade होता है तो यह लेख्यवती था लेख्यवती तो यह लेख्यू घ्र मेतर था चाल इस चाल तॉ आप तर्मीटर फुच्ट उ लेख्या हम जैई मेच़ तर्मीटर पूमिटर तो वह इस जवार्पी तर्मीटर चलीचे डिवा पानाइश टेवाइश तो मेचा यह तो ग thermometer has scale mark on you thermometer को कैसे बनाते हैं temperature temperature को मेरिंग का डिवाइस किया होता है मेरिंग डिवाइस आफ टमपरेचर मेजरीं डिवाइस डिवाइस अफ तेम प्रेचर तें प्रेचर मेरिंग डिवाइस आफ मेरिंग डिवाइस अवाइस एफ प्रेचर इसाँ 1 मेरिंग दिवाइस वीजरीचर जर्विंग डिवाइद घर्माल टवेट अ करेदा संट्डीट अ thermo meter has a scale marked on it marked on it thermo meter में क्या होता है कि एक स्केल मार्क होता है mak on it which is used to read temperature which is which is used to read temperature लीट टेम्परेचर तैंपरेचर लिज तैप लेशन तैंपरेचर को पिए क्या होता है है स्केल मार्क ऑन इपर किसते का मार्किन होता है जो टेम्परेचर को में सहायत होता है अगर बात करते हैं हम इस थर्मोमीटर की यह थर्मोमीटर कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा यहां से ऐसे और हमीशार हर थर्मोमीटर के जहां से टेप्रेचर मेजर करना होता है वहां पर एक मर्करी का बल्व लगा रहता है देखेगा जब भी अब उखान आपने वा मीटर मीटर की तो हर मारक यहां पर मैनस दस है तो हर एक देखे broke थोड़ेघे होता है क मतलब दोनों के हार समय भीज कर दिफ्रेंस होगा वो दस का होगा यहां तो फ्रों फाइब दिखर दिखरी ओगा इसी तरह से यहां पर बास तरह से मार्किन है वीज यहां पर दस दस का मार्किन है 30 40 50 60 70 80 90 आपर 100 और यह हो यह एक सॉफ दस अब यह थार्मोमीटर 110 जादे कुरी नहीं कर पायेगा यहां से हमाल यह मर्करी का यह मर्करी यह हीट होने पर एक्सपैंड करता है यह जैसे जैसे होट होगा यह मर्करी का पारा ऊपर चलता चलाएगा अधिक पारा पर है दस पर है तो टेप्रेटर इसकर सब्सक्राइब जो मार्ण क्या होता है और होता ही फोक्राइफ दसके दस एक नोन रहे होगा मतलब करतिक जो है यह स trás में दस तो यह है यह वार्की यह हों पर जो ईक एक डिपिरी खन ता न एक डिप्रेब का अंतर क्ते का अलाख पर थेग चोटा-फोटा साह स्क्रैसे pro क्तेमेशंथ का यहां से हर आप यहां च्रक्रैस कि डॉस कर सकने तथि हो तो तर्मोमेटर स्केल मांगोनेटा है और पर स्केल होता है और तो मांग पर आता है जो की तेम्टेशर पुरीट करने में यहां पर चला गया तो यह है हमारा लेटरी थर्मोमीटर अब इसके वारे में हम लोग पढ़ेंगे इसके करस्टक्सम के वारे में पढ़ेंगे लेकिन थर्मोमीटर क्या अर्थ हो गया कि उस पर कुछ स्केल है और उन्हीं स्केल को हम लोग बढ़ करके थर्मोमीटर को रीड करते हैं कि टेम्परेचर कितना है और यहां स्केल को रीड करते हैं देखिए जेए मौस्ट कॉमन तमक्रिचर रूमोस्ट क्यों मोस्ट को मेजर करने का रूलों बात कर रहे हैं स्केल Most common temperature scale सबसे समानने scale Temperature Most common temperature scale Marked on thermometer Marked on thermometer Thermometer Most common temperature scale Marked on thermometer For measuring temperature For what? For measuring temperature Measuring temperature Most common temperature scale Marked on thermometer For measuring temperature Temperature के मापने के लिए Most common scale होता है जिसका यूज करते है Is in the Celsius scale In the Celsius scale इसमें कौन सा पैमाना हम रोग यूज करते हैं? Celsius का मापन पैमाना Celsius scale Celsius scale is most commonly used Temperature expressed in the unit of temperature Temperature is here Temperature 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 In the unit of In the unit Of degree Celsius Of degree Sorry Degree Degree Celsius जिसको मतला हम लोग जिसको मेजर करते हैं कैसे मेजर करते हैं डिगरी Celsius यह सेल्सियस और यहां पर निखते हैं डिगरी डिगरी पहले तब यह जिसको यह डिगरी Celsius हो यह रिए दिगरी Celsius तो यह थीडरी जिए को हम जीरो से रिप्रजाइज करते हैं जीओ डिगरी जीओ और Celsius से से रिपरजेक्ट करते हैं तो ही तबरेचर जो है इस एक्सप्रेटर किस रूप मेरे होता है in the unit of degree Celsius temperature का यूजिए यूजिव होता है एक unit होता है जिसको चलाते है डिग्री Celsius में in Celsius a scale and unit of degree Celsius तो unit of degree Celsius में क्या करते है कि एक small circle at the top of C मतलब C के ऊपर एक small circle use करते हैं जो degree का लाता है तो unit degree Celsius small circle at the top denotes the term degree ये क्या denote करता है ये term 0 जो है this circle denotes degree this circle denotes degree ये क्या denote करता है ये degree को denote करता है and denote Celsius और C क्या denote करता है ये Celsius को denote करता है 0 degree को represent करता है और C Celsius को represent करता है अब हम लोग Celsius scale of temperature में हम देखेंगे क्या Celsius scale of temperature ये हो गया और temperature is expressed in unit of degree Celsius तो अब हम समझ गये कि आप लोग पुरीत मेहतर तरह से समझ गये होगे कि यहाँ पर हम लोग जब degree Celsius का पल्योग करेंगे तो जो सर्कील होगा वो डिगरी कहलाता है और C यहाँ पर Celsius कहलाता है तो Celsius scale of temperature जो Celsius scale temperature का है उसमें जो है lowest पाइमाना जो है melting ice का लिया जाता है और जो हाइस्ट पाइमाना है boiling point of water लिया जाता है तो हम लोग पिछले इसके कुछ देर पहले बता है कि melting of ice जो होता है वो 0 degree centigrade पर प्र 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 आइस और water जो है वो खोलता है कितना पर water अगर खोलता है तो वो खोलता है 100 degree Celsius पर तो अब यहाँ पर जिक्र करेंगे हम बात की किlla जए। फैडी दिकल्यचय है प्रनचीच्क दिखक़ लिखकत है कि ममिकल्त प्रहस करेंट डिखक़ जपकित है melting ice melting ice is given value is given value of zero degree मतलब जो आइस मेंट कर रहा है उसको बहलो कितना दिया गया है zero degree Celsius this is zero degree Celsius zero degree Celsius and temperature of boiling water and temperature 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 of boiling water temperature of boiling water has given the value given the value of value of hundred degrees Celsius boiling water temperature of boiling water 100 degree Celsius melting of ice as given value zero degree Celsius तो यहाँ पर जो 0 degree Celsius है वो ग्रेंटिंग आइस की तेंप्रेचर है और 100 degree Celsius जो है वो बारी माटर की दिया हुआ है कंडिशन अब हम लोग पढ़े हैं कि लेंद्री थर्मोमेटर में लेंद्र आफ के बारे में अप्वलयटरी थर्मोमीटर फड़ेज़ आपे यहां पर नेथ आफ रेंट्री थर्मोमीटर आफ लेंध टर्मोमीटर लेंध और लेंध और length of laboratory thermometer is in between is in between zero degree centigrade and hundred degree centigrade I said to us ka minus 10 to 110 hota hai the length of thermometer is in between ithna and ithna degree centigrade mark is divided into is making a possible the marks is made the marks is divided marks is this is geos a saw ke bichka itna marking over a quick push time the mass is divided into 100 equal part divided into hundred equal parts of बराबर भाग में equal part जैसे अगर बात करते हैं मर्करी थर्मोमीटर की आज यह यह एक मर्करी थर्मोमीटर है माणके चलते हूं यह यह इस इसमें यहां पर minus 10 और यहां पर है 110 यहां पर है 0 यहांrac новых तो इसके बीच जो है कि तो कितना मार्स होगा 100 होगा एक तीन चार पांच छेह सात आठ भी अधसी canyon है करें 1789 यह पर ये 100 मार्ख खांटर इस्वर्टभी जांगे और अगया तो तोटल इसमें हंडे कहने का था है सब्सक्राइब करें तो यह तो यह तो यह सब्सक्राइब करेंगे डिकरी सेल्सियस में सब्सक्राइब करते हैं अब देखिए अब हम लोग पढ़ें यह तो जितना भी तेंप्रेचर होगा तेंप्रेचर ऑफ ऑप्जेक्ट सुड अल्वीज बी इंडिकेटेड इन जीरो डिकरी सेल्सियस अगर ऐसे हम लिख दें पचीस तेंप्रेचर है पचीस यह डिगरी सेल्सियस तो यह जो है डिगी सेल्सियस हमेसा जूज करेंगे जब हम किसी ऑबजेक्ट के टमप्रेचर को मेजर कर रहे होंगे तो हम लोग को दो थर्मो मीटर जो पढ़ना है वो पहले पढ़ना है आपका एक लेवरेटली थर्मो मीटर और दूसरा पढ़ना है आपको क्लीनिकल थर्मो मीटर एक पढ़ना है लेवरेटली और दूसरा पढ़ना है Clinical Thermometer तो हम लुक चलेंगे कि Thermometer कितना हम लुक पढ़ना है Thermometer Thermometer एक हो गया Clinical Laboratory Thermometer एक हो गया Laboratory Thermometer Thermometer और दूसरा होगे आपका क्लीनिकल क्लीनिकल थर्मो मीटर क्लीनिकल थर्मो मीटर क्लीनिकल थर्मो मीटर एक लेटरी थर्मो मीटर दूसरा क्लीनिकल थर्मो मीटर दोनों ही मरकरी थर्मो मीटर है तोनों ही यूज होता है मरकरी इस बहुत आप देखेगा आपका जो है लेटर गांजो मिटर्वर करें निस टू आप देंगे टू आ मरक्री सर्मो मीटर्व गया मटकरी थर्मो मीटर्व क्योंकि उन में मरक्री का होता है because mercury is used in this thermometer when heat is applied to us this box of thermometers to mercury का लेवल लाइज भाइज करता है हम लोग जिक्रे करें के कि जाब इसमें है when heat is supplied to thermometer when heat is supplied here is supplied supplied to thermometer thermometer when heat is supplied to thermometer bulb containing mercury thermometer bulb containing mercury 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 when heat is supplied to the thermometer bulb containing mercury expand give health on the camera expanse and rises in the glass tube expanse and rises in the glass tube and rises in the glass thermometer of thermometer okay when heat is supplied to the thermometer bulb containing mercury each of our both of our mercury all that or expand and rises in the glass tube of thermometer this fact is used for making the temperature in fact this fact is used for for measuring measuring temperature the temperature temperature this fact is used for measuring the temperature of heart body तेप्रेटर और हाट होड विए चुक्कि वोट्स के स्मॉल पाइट मोरी स्ट हर से थेगर लेट थिस प्रॉपडीन जबाल्ट येरे प्रीट सप्लाइए को प्लाइट्स का थेख रूँट को टॉपडीन देख टीड ये हर दिखा घ्र ना ने न्ट ब्हूर कॉटूध इसा पन्हों मेजर करता हैं रफ लाँ कि पर तरफ तर्मोमेटर कि यहाँ पर ह्यर्टिंग देदी जिए कि यहां बानु कि ओ Creak premomitar right three Dagum नेतर a meeter लोडीनbayररे क्या है लिए उस ठीलोडों धुरमेटर ये उसकी जोससी आम लग्म मेंटर आगए ये इसको ऑफिकोगुन कहा होता है इद जूच 7 it is, it is used for, it is used for, measuring the temperature, measuring the temperature, temperature, it is used for measuring the temperature in science laboratory, in science, science laboratory, is made up of, laboratory, is made up of, laboratory, is made up of, laboratory, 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 thermometer, thermometer, is made up of, made up of, of a long tube, a long tube, a long tube, tea having a thin bore in it, long tube tea having, a thin bore, thin bore, in it, like that, we have made up of, laboratory, thermometer, this way, and here, laboratory, thermometer, this way, thin bore, here, mercury, this is mercury, and there is a glass bulb, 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 glass bulb, there is a glass bulb, containing mercury, it is, containing, this will be, containing, this will be, containing, containing, mercury, mercury, the containing, mercury, it is, sanctuary, power, that the elaborating thermometer, is made up of, long tube tea, and having a thin bore in it, within it, within it, it is, but we can deal with it with the वीडियो हम यही सभाप्त करते हैं, तिल दैं थैंक यू, यह बता रहा है कि एक्सपरिमेंटल कंदिशन है, इस कंस्ट्रक्शन को समझाया जा रहा है, तो इत एक्सपरिमेंट इन विद्फीगर हम अर ले वीडियो में लेगे, इसी लेट्री थानोंदिटर के साथ, तब तक के लिए all students, है, thank you for watching the videos and subscribe and like the channels, I Varun Singh, ending the class, thank you.